जय हिंद। अब बुल मार्केट तो थोड़ा सा डगमगा रहा है, जहां पर मार्केट ऊपर गया उन्नीस आठ सौ के आसपास, उन्नीस सात सौ के आसपास, वहां से थोड़ा सा नीचे आया उन्नीस दो सौ, उन्नीस हजार के आसपास, उन्नीस एक सौ के आसपास। अब उस बुल मार्केट में अब IPO थोड़े से कम हो गए, IPO थोड़े से कम हो गए। यार थोड़ा सा डर लग रहा है, IPO लाओ नहीं लाओ, अच्छा थोड़ा सा रुक जाते हैं, थोड़ा थोड़ा सा ऊपर मूव आ जान दो, एक बार बीस हजार आ जान दो, एक बार प्री बजट रैली आ जान दो, फिर IPO लेकर आएंगे। बट इस बीच cello world, cello world जिससे बचपन में एक नोटबुक्स लिखी, जो हाथ में लेके पेन से एग्जाम्स लिखे, अब उसका ही एग्जाम आया है, मतलब सेबी का IPO, सेबी से परमिशन लेकर IPO आया है। अब उसके एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney. I am a SEBI registered research analyst. आज के IPO के एनालिसिस में देखेंगे कि बिजनेस मॉडल कैसा है, जहां पर एक तरफ डिजिटल वर्ल्ड चलता जा रहा है, तो जहां पर cello world, जहां पर पेन, स्टेशनरी वगैरह आता था, क्या आगे फ्यूचर प्रोस्पेक्ट है या नहीं है, और उसके बाद बिजनेस मॉडल कैसा है, वैल्यूएशंस कैसी है, लगाना है या नहीं लगाना, और कितने लॉट लगाने हैं, और उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, क्या लिस्टिंग गेन वगैरह हो सकते हैं। चलो without wasting time deep dive करते हैं अपने वीडियो में, सीखने को बहुत कुछ मिलेगा, एंड तक बने रहना। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर हम लोग वीडियो डालते रहते हैं, लाइव सेशन करते रहते हैं, जैसे निफ्टी के एनालिसिस हो गए, फिर उसके बाद ये स्टॉक के एनालिसिस, निफ्टी के एनालिसिस पहले भी कर रहे थे कि भैया यहाँ पर निफ्टी में क्रैश आ सकता है, और एग्जैक्टली वही एनालिसिस बैठे। क्यों? मैंने सिंपल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पकड़ा था और यहाँ पर एनालिसिस भी दिखाए थे पूरे चार्ट पर। ये नहीं कि भैया ये निफ्टी के लेवल से हो गया, नहीं, मुझे नॉलेज प्रोवाइड करनी है, मुझे आगे तक सिखाना है कि भाई आप खुद भी सेम चीज बाद में एनालिसिस कर सको। चलो शुरू करते हैं एनालिसिस के साथ। cello world देखते हैं भाई क्या क्या आया है। तो अब ये Chittorgarh probably one of the best website, इन्होंने अपना थोड़ा सा क्राइटेरिया चेंज करा। तो पहले जरा बिजनेस मॉडल देखेंगे हर बार की तरह कि बिजनेस मॉडल यहां पर क्या बोलता है। शुरू करते हैं। अब ये तो सबको पता है, बचपन में कहते थे भैया सेलो का पेन देना, सेलो का पेन देना। अब देखेंगे सेलो का IPO देना, एक लॉट अलॉटमेंट मिल जाए, मजा आ जाए। Cello World is a famous Indian consumer product company mainly dealing in three categories. तीन कैटेगरी में, such as writing instruments, pen, ये वो यानी और स्टेशनरी, दूसरा मोल्डेड फर्नीचर, और तीसरा consumer housewares and related products. The company has an experience of 60 years. ये बनाता है ब्रांड वैल्यू कि कोई कंपनी एक दो साल चली, पांच साल चली, ये कह रही है भैया मैं 60 साल से मार्केट में टिका हुआ हूं in the field of consumer product industry which enables them to understand better, ये वो वगैरह वगैरह। Cello World has 13 manufacturing units. अब समझते हैं पहले इस चीज का बेनिफिट क्या है। 13 manufacturing units situated in 5 different locations in India, ये वो, और अब ग्लास मैन्युफैक्चरिंग वगैरह भी करने की ये तैयारी में है।
समझते हैं, मान लेते हैं ये यहां पर इंडिया का एज ए क्रॉस मैप में खड़ा हुआ हूं। अगर एक ही जगह पर सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल दी तो मान लेते हैं यहां से माल यहां तक जाने में, यहां तक जाने में, यहां तक जाने में, इनफैक्ट यहां तक जाने में ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज्यादा आ जाएगी। ट्रांसपोर्टेशन, अब प्राइसेस तो वही रखोगे एमआरपी के हिसाब से, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जैसे ही कम आएगी, जिसकी ज्यादा आएगी, जिसकी वजह से मेरा पैट प्रॉफिट कम हो जाएगा। अब बट अगर सेम चीज यहां पर, सेम चीज मैंने यहां पर, एक यहां है, एक यहां है, एक यहां है, एक यहां है, यहां से माल यहां चला जाता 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 है, तो इस रीजन से ना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हो जाती है। ये बेनिफिट है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स काफी सारे होने का। अच्छी बात है। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं जी, The company also aims to set up glass manufacturing unit in Rajasthan with European made machinery, ये वो वगैरह वगैरह। अब ग्लास वगैरह में भी एंटर करने का सोच रहे हैं। एज ऑफ ये company के पास डिफरेंट प्रोडक्ट है, पंद्रह हजार से ज्यादा डिफरेंट प्रोडक्ट है। अब प्रोडक्ट्स एस के यूज क्या होते हैं समझते हैं। एक पेन है, अगर ये ब्लू कलर में आता है एक काउंट होगा, अगर यही pen red green yellow pink में आता है तो वो पांच काउंट होंगे, एक काउंट नहीं होगा। एक ही पेन बड़े साइज में आता है, छोटे साइज में आता है, तो वो दो काउंट होंगे, मल्टीपल, इसको बोलते हैं एसकेयूज वगैरह। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, कोर स्ट्रेंथ पढ़ लेते हैं। Strong market position, branding, multiple product range, हम लोगों ने देख लिया। पंद्रह हजार के आसपास। The company has a track record of scaling up business, ये तो हम फाइनेंशियल से देखेंगे कि भैया स्केलिंग हो रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, अभी तक की बात करें तो डेफिनेटली अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। कितना ही डिजिटल वर्ल्ड आ जाए, कितना ही डिजिटल वर्ल्ड आ जाए, कितने ही मेल्स लिख लो, कितने ही मेल्स लिख लो, बट जो स्कूल में बच्चे जाते हैं, colouring books, colours, pen, stationery, उसकी डिमांड एवरग्रीन रहने ही वाली है। साइन तो वैसे ही करोगे, एवरग्रीन डिमांड वगैरह उस तरीके से ही रहने वाली है। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स और ऊपर की तरफ से देखते हुए आते हैं कि भैया क्या लिखा हुआ है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स पे नजर मारते हैं। IPO आ रहा है थर्टीएथ अक्टूबर को, एक तारीख तक IPO रहेगा, यानी तीन दिन तक आपको मौका मिलेगा भरने का। अलॉटमेंट आएगी छह तारीख को, ये बेसिस ऑफ अलॉटमेंट छह तारीख तक है। अब जैसे जैसे सेबी नए रूल ला रहा है कि भैया T plus three, T plus two पे लेकर आओ, तो हो सकता है कि ये छह से पहले भी आ जाए। अच्छी बात है, मेरा पैसा उतने टाइम के लिए ब्लॉक नहीं रहेगा। रिफंड सात तारीख तक या अनब्लॉकिंग, क्रेडिट ऑफ शेयर्स आठ तारीख तक या उससे पहले भी हो सकता है, और लिस्टिंग डेट नौ, नौ तो मैक्सिमम है कि भैया मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं नौ तारीख तक बोर्ड पे हिट कर दूंगा, हो सकता है उससे पहले भी आ जाऊं। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं कि वैल्यूएशंस क्या रखी है, प्राइस बैंड क्या रखा है। वैल्यूएशंस तो नीचे से पता लगेगा फाइनेंशियल्स के बाद, बट इंपॉर्टेंट प्राइस बैंड क्या रखा है।
ठीक है, IPO डेट ये ऑलरेडी हम लोगों ने देख ली, फिर उसके बाद ये लिस्टिंग डेट भी हम लोगों ने देख ली। फेस वैल्यू पांच रुपए पर शेयर, यहां पर एक रुपए नहीं है, दो नहीं है, दस नहीं है। मोस्टली मैं जो प्रेफर करता हूं एज अ पर्सनल बायस्ड वो दस रहता है, ताकि उससे ना लिक्विडिटी का आइडिया लग जाता है। अब यहां पर प्राइस बैंड रखा है 617 टू 648। जो लोग पहली बार लगाते हैं या कभी कंफ्यूजन आता है ना यार कट ऑफ प्राइस क्या रखूं, हमेशा ये रखना है अपर बैंड पे 648 पे। लॉट साइज 23 शेयर्स के आसपास है, तो यहां पर हो गया समवॉट अराउंड 14904, चौदह हजार नौ सौ चार रुपए का एक लॉट बनेगा। 96 रुपीस बचे, वो ब्रोकरेज और टैक्स वगैरह में आपके कट जाएंगे एज अ टिप के पार्ट में। चलो जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट ये कॉलम, ये दो कॉलम देखना। टोटल इश्यू साइज, company कह रही है भैया मेरे को 1900 करोड़ रुपए दे दो, 1900 करोड़ रुपए मांग रही है पब्लिक से, बट ऑफर फॉर सेल क्या है 1900 करोड़, यानी कि फ्रेश इश्यू नहीं है, फ्रेश इश्यू नहीं है। समझते हैं जरा नॉलेज पर्पस से इस पे वापस आऊंगा, समझना। मैं गया, पापा पापा मेरे को ना बिजनेस चालू करना है। पापा किस चीज का बिजनेस करेगा? जी स्टेशनरी का करूंगा। पापा ने पैसे निकाल कर दे दिए, बिजनेस में लगा दिए। पापा और पैसे चाहिए, बेटा मेरे पास नहीं है पैसे। पापा ने डांट के भगा दिया। मैं कोने में जाकर रोने लगा। मैंने एक दोस्त से पूछा यार बिजनेस तो करना है, मन भी लग रहा है, बट पैसे नहीं है, समझ नहीं आ रहा। अब मेरे पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन, या तो मैं किसी दोस्त से लोन लूं, जैसे पापा से लिया लास्ट टाइम, या बैंक से लूं, कुछ भी करूं लोन लूं। उस लोन पर, उस लोन पर इंटरेस्ट जाएगा ही जाएगा। जैसे आप बैंक से क्रेडिट कार्ड लेते हो, ईएमआई लेते हो, home loan, car loan, bank को फर्क नहीं पड़ रहा, रोटी खाओ ना खाओ, भैया बैंक कह रही है कि हमें पैसा चाहिए ही चाहिए। ऐसे ही होता है लोन, जिसको बोलते हैं डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, उस तरीके से लोन का पार्ट होता है। प्रॉफिट का उन्हें कोई मतलब नहीं, उन्हें उनका पैसा चाहिए हर महीने, तीन महीने, जो भी आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस में है। दूसरी तरफ, दूसरी तरफ यार शुरू के दिन है, प्रॉफिट कैसे बनाऊंगा, बना पाया नहीं बना पाया, आके सर पर एक लाइबिलिटी खड़ी हो जाएगी। इस वजह से दो कुछ लोग इक्विटी से पैसा रेस करते हैं। इक्विटी से जो पैसा रेज होगा, अब उसमें दो ऑप्शन। इक्विटी से वापस से मैंने पैसा रेस करा तो मैंने कहा यार तुम एक काम करो, जैसे शार्क टैंक में हम लोग देखते हैं इक्विटी से पैसा रेस कर लेते हैं, थोड़ा सा मैं आपको इक्विटी दे देता हूं, मतलब मेरे शेयर मार्केट में भी ट्रेड होंगे, उनसे भी प्रॉफिट अप डाउन बनेगा, वेल्थ क्रिएशन होगी और डिविडेंड के थ्रू थोड़ा थोड़ा आपको देता रहूंगा। अब यहां पर क्या कैच है, अगर ये फ्रेश इशू होता, अगर ये फ्रेश इशू होता, अब इक्विटी वाले पार्ट के दो अगेन पार्ट हो गए। इक्विटी में अगर फ्रेश इशू होता तो पैसा company के पास जाएगा, उससे company कैपेक्स कर सकती है, लोन उतार सकती है वगैरह वगैरह, जो भी company अपने प्रॉस्पेक्ट में भरती है। बट यहां पर फ्रेश इशू नहीं है। यहां क्या लिखा है, ऑफर फॉर सेल, मतलब कोई सेलिंग शेयर होल्डर्स या प्रमोटर अपना माल यहां पर बेच रहा है, अपना माल यहां पर बेच रहा है। ये नेगेटिव पॉइंट है। क्यों? मैं IPO भरूं, मैं company को पैसा दूं, मैं यहां पर 1900 करोड़ रुपए भरूं, बट पैसा company के पास तो जा ही नहीं रहा। पैसा company के पास जाए और प्लांट्स खोलो, जो तुम लोगों ने बोला भाई राजस्थान में लगाएंगे, लगाओ ना, बट ये पैसा company के पास नहीं जाएगा। I know थोड़ा सा लंबा हो गया, पर नॉलेज पर्पस से समझाना जरूरी था। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। क्यूआईबी यानी म्यूचुअल फंड्स और इन सबको देने वाले हैं नॉट मोर देन 50%। भैया आपके लिए 50 ही मैक्सिमम है। रिटेल वालों को बोल रहे हैं कि भैया आ जाओ, अलॉटमेंट मिल जाएगी, 35% से आपको ज्यादा देंगे। और एचएनआई कैटेगरी बड़ी वाली एचएनआई बहुत बड़े जिनके पास मोटा पैसा है उनको बोल रहे हैं कि भैया आपको 15% से ज्यादा दे देंगे, आ जाओ आ जाओ। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। ये तो हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया, ये भी समझा देता हूं फिर भी जल्दी से, फिर इसके बाद फाइनेंशियल्स और फाइनली 1 2 का 4। रिटेल कैटेगरी 14,904 एक लॉट भरोगे। दो सेबी बोलती है कि अगर 2 लाख रुपए से नीचे एप्लीकेशन है तो रिटेल कैटेगरी में काउंट होगी। तो यहां पर आ गया मैक्सिमम 13 लॉट्स 1,93,000 के आसपास। अब इससे ऊपर गए तो एचएनआई कैटेगरी में जाएगी। एचएनआई में भी दो बना दिए, स्मॉल एचएनआई बिग एचएनआई, तो ये हो गया 2 लाख से ऊपर, ये हो गया 10 लाख से नीचे। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। प्रमोटर क्या बोलते हैं जी, the promoters of the company Pradeep Gussilal, Gussilal, वाह गुस्से में शायद, राठौड़ एंड पंकज राठौड़ एंड गौरव प्रदीप राठौड़, अभी तक 100% है, चलो company के पास है। उसके बाद company के पास, प्रमोटर के पास रह जाएगी 92%। इनको बाद में भी डाइल्यूट करना पड़ेगा because of SEBI rules. SEBI के रूल्स ये बोलते हैं कि भैया एक company में प्रमोटर मैक्सिमम 75% ही होल्ड कर सकता है, धीरे धीरे इनको राइट इश्यू या ओएफएस वगैरह लाकर इनको डाइल्यूट करना पड़ेगा। चलिए जी नेक्स्ट पार्ट पर ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया। अब one of my favourite part financials. क्यों? फाइनेंशियल्स पूरा कच्चा चिट्ठा दिखा देती है कि अभी तक क्या हुआ क्या नहीं हुआ। इससे यह आइडिया लग जाता है कि अगर company लॉस मेकिंग है तो मैं क्यों पैसा डालूं, भाई तो खुद ही नहीं कमा पा रहा पैसा। चलिए जी यहां तो लॉस नहीं दिखाई दे रहा, समझते हैं। मोर ओवर ये यहां से चलेगा left right to left part पे, यहां से इधर की तरफ। तो पहले एसेट्स थे 1100 करोड़ के, यहां पर ऑलमोस्ट 10% बढ़ के हो गया 1300 करोड़ के आसपास, और 10% के आसपास बढ़ के हो गया 1500 करोड़, हल्का सा नॉट 10% बट थोड़ा सा बढ़ा, ये हो गया ऑलमोस्ट 1600 राउंड ऑफ टू 1700 करोड़। तो एसेट्स की ग्रोथ तो काफी अच्छी दिखाई दे रही है। रेवेन्यू की बात करें, अच्छा एक चीज और, एक चीज और, ये पूरे फाइनेंशियल ईयर का है, पूरे फाइनेंशियल ईयर का है, पूरे फाइनेंशियल ईयर का है, एक क्वार्टर का है, वन क्वार्टर का है, 3 महीने का है। 3 महीने में जिस हिसाब से ग्रोथ है तो, तो डेफिनेटली अच्छी ही दिखाई दे रही है। रेवेन्यू पर आते हैं। रेवेन्यू यानी सेल्स यानी टॉप लाइन, अलग-अलग नाम है। रेवेन्यू की बात करते हैं, चलो जी इसको हटाते हैं, थोड़ा सा जूम इन ले लेते हैं, काफी।
चलो यहां पर ऑलमोस्ट थाउजेंड करोड़ के आसपास की सेल्स थी, ये ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट, ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट बढ़ी, काफी अच्छा जंप आया। यहां पर थर्टीन हंड्रेड के आसपास हो गई और अच्छा जंप आया, एटीन हंड्रेड के आसपास जंप हो गई, फोर्टी, फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास जंप आया। अब ये है फोर सेवेंटी नाइन करोड़, जो कि एक नोविस होगा, नूब होगा, वो बोलेगा यार अठारह सौ की सेल्स सिर्फ चार सौ करोड़ रुपए रह गई, बट हमने क्या देखा, सिर्फ एक क्वार्टर की है। मान लेते हैं, मान लेते हैं, अब इसमें एक चीज और है, देखना, ये जो पहला क्वार्टर होता है वहां पर स्टेशनरी थोड़ी सी ज्यादा बिकेगी, ज्यादा बिकेगी, जो मिड टर्म्स होंगे उनमें थोड़ी सी कम बिकेगी। क्यों? अप्रैल चालू हुआ भैया, नया सीजन है, एडमिशंस होंगे, स्टेशनरी लेकर आओ, पहला हॉलीडे होमवर्क मिलेगा, स्टेशनरी लेकर आओ, तो इस क्वार्टर में समझ आता है मेरी सेल्स होगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वार्टर आ जाएंगे, वो बुक्स वगैरह ऑलरेडी मेरे पास चल रही हैं। फिर जब एग्जाम की बारी आएगी तब मैं बच्चे की तरह भागूंगा, अरे पापा पापा मेरे को एग्जाम के लिए बुक चाहिए, मेरे को पेन चाहिए, मेरे को स्केल चाहिए, ये वो सो ऑन। अगर मान लेते हैं यहां पर ऑन एन एवरेज फोर एट्टी करोड़ के आसपास की सेल्स है और on an average equivalent sale रहती भी है, रहती भी है, तो भी ये समवॉट अराउंड अठारह सौ करोड़ के आसपास, ऑलमोस्ट अठारह सौ करोड़ के आसपास की सेल्स हो चुकी है। ठीक है, बैलेंस्ड है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं कि रेवेन्यू में से बेचने के बाद बचता कितना है वो बताइए जरा। तो यहां पर हजार करोड़ की सेल्स पे एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास बच गए, एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास बच गए, तो समवॉट अराउंड पंद्रह परसेंट के आसपास कंपनी के पास मार्जिन था। चलो नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। तेरह सौ करोड़ की सेल्स करी, दो सौ उन्नीस करोड़, मार्जिन पंद्रह परसेंट से और इनफैक्ट बढ़ के चला गया। यहां पर भी एक अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दे रही है। दो सौ पचासी करोड़ फर्दर ग्रोथ दिखाई दे रही है। अब आ गया बयासी करोड़, अगेन बैलेंस करते हैं, बयासी मल्टीप्लाई बाय फोर, तो आंसर मेरे पास समवॉट निकल कर आया थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर के आसपास, तीन सौ चौबीस के आसपास। राउंड ऑफ जो भी मेरी टूटी फूटी मैथ्स है उससे मैंने कैलकुलेट करा। दो सौ पचासी से तीन सौ चौबीस करोड़ डेफिनेटली दिखाई दे रहा है। मार्जिन यहां पर कंपनी के बड़े हैं, तो ये फाइनेंशियल्स अभी तक पॉजिटिव लग रही हैं। लास्ट पार्ट पे आ जाता है कंपनी के reserves and surplus. Wow, what's amazing growth. अट्ठानवे करोड़, थोड़ा सा डिप हुआ सत्तासी डिप, फिर उसके बाद बढ़ के हुआ दो सौ अड़तीस करोड़, काफी अच्छा जंप है। और यहां पे रिजर्व्स एंड सरप्लस ने काफी अच्छा कप करा है। बोरोइंग्स की बात करें तीन सौ चौंतीस करोड़ बढ़ गई, चार सौ बासठ करोड़, हल्का सा डिप तीन सौ पैंतीस और फर्दर डिप तीन सौ अट्ठाईस। तो लास्ट दो साल में ऑलमोस्ट एक सौ चालीस करोड़, एक सौ पैंतीस करोड़ के आसपास के यहां पर बोरोइंग्स यहां पर इन्होंने रिड्यूस कर दिए हैं, जिसकी वजह से इनका पैट प्रॉफिट बढ़ रहा है। फाइनेंशियल्स की बात करूं तो मैं मार्क दूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। एसेट्स बढ़ रहे हैं, रेवेन्यू बढ़ रहा है, पैट मार्जिन बढ़ रहे हैं, जो कि डेफिनेटली पॉजिटिव है। कुछ रेशियोज देख लेते हैं और फाइनल अपनी वर्डिक्ट वगैरह पे आते हैं।
P ratio, just one minute, P ratio 49 का थोड़ा सा ऊपर है, डेफिनेटली थोड़ा सा ऊपर है। रिटर्न ऑन इक्विटी वाओ 134% क्योंकि डेट थोड़ा सा कम है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कम हो गया क्योंकि डेट का पार्ट इंक्लूड हो गया। 44, EPS 13, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 23 के आसपास है। अब आ जाते हैं फाइनल वर्डिक्ट पर। चलिए जी, हो जिस चीज के लिए पूरा वीडियो देखा, नॉलेज पर्पस ने जिसने देखा उसको तो समझ आया होगा, जिसने आखिरी में ड्रैग कर दिया होगा अरे यार हमको बताओ लगाना है या नहीं लगाना, उस पार्ट पर आ चुके हैं डेफिनेटली। अभी तक अच्छा एक बात बताओ, अभी तक जितना भी हमने चिनाब जैसी राम कथा पढ़ी उसको देखकर क्या लग रहा है, लगाना है या नहीं लगाना है? आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, उसके 10 सेकंड बाद ऑन अकाउंट ऑफ 10 मैं आंसर करने वाला हूं। आपके अकॉर्डिंग अभी तक लगाना है या नहीं लगाना है ऑन अकाउंट ऑफ 10। अब डेफिनेटली अप्लाई करना है, मल्टीपल पैन अकाउंट से अप्लाई कर सकते हो मम्मी के पापा के अलॉटमेंट के लिए। मैं रिटेल कैटेगरी 35% के आसपास है तो उसमें मल्टीपल लॉट्स में अप्लाई करूंगा ताकि चांसेस वगैरह थोड़े से बढ़ जाए यहां पर। अब बात करते हैं ओवर सब्सक्रिप्शन की। चलो जी, प्राइस बैंड था 648 के आसपास, प्राइस बैंड लिख लेते हैं यहां पर 648 पर share as far as I remember. Over subscription क्योंकि 1900 करोड़ मांग रहे हैं, अभी तक जो हमने IPO देखे 500 करोड़, 700 करोड़, 600 करोड़, मैक्सिमम टू मैक्सिमम 1000 करोड़ के आसपास थे। 1900 करोड़ रुपए मांग रहे हैं, दैट टू जब मार्केट वोलेटाइल हुआ 2 या 3 दिन में, तो डेफिनेटली यहां पर थोड़ा सा ओवर सब्सक्रिप्शन डगमगाएगा। ये जाएगा समवट अराउंड, समवट अराउंड 15 टू 25 टाइम्स के आसपास, 15 टू 25 टाइम्स के आसपास, क्योंकि 1900 करोड़ अपने आप में ही तुम पहले ज्यादा मांग चुके हो। दैट टू ओ ओ एफ एस है, ओ एफ एस है, ओ ओ ओ ओ एफ एस है यहां पर, राइट। अब आ जाता है नेक्स्ट पार्ट पे लिस्टिंग गेन। 648 के हिसाब से रखें तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत तो लिस्टिंग गेन छोड़ा है। मार्केट वोलेटिलिटी को अगर मैं फैक्टर इन भी करूं तो यहां पर मेरे हिसाब से 10 टू समवट अराउंड अट्ठारह, 10 टू 18% के आसपास लिस्टिंग गेन बन सकते हैं, 10 से लेकर 18 तक, जो कि डेफिनेटली फेवरेबल नजर आ रहे हैं। ये थे cello world IPO के डिटेल्ड एनालिसिस। वीडियो पसंद आए हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video, lots of love.